नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jardhari classes में। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे बागेश्वर जनपद के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। काफी महत्वपूर्ण लेक्चर दोस्तों ये होने वाला है। बागेश्वर जनपद से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनके बारे में हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं और इसका पीडीएफ जितने भी ये क्वेश्चन है और सभी जनपदों के अगर आपको एमसीक्यू चाहिए तो लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो।
पहला क्वेश्चन है, किस स्थल को उत्तर का वाराणसी कहा जाता है? तो उत्तर का वाराणसी कहा जाता है यहाँ पे बागेश्वर को। डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे सही आंसर। बागेश्वर को उत्तर का वाराणसी कहा जाता है और साथ ही साथ बागेश्वर को तीर्थराज भी कहा जाता है। तो ये भी आपको नोट करना है, तीर्थराज किसे कहा जाता है? बागेश्वर को। और बागेश्वर में सूर्य तीर्थ भी है और अग्नि तीर्थ। सूर्य तीर्थ और अग्नि तीर्थ के मध्य स्थित है बागेश्वर, तो इसलिए बागेश्वर को अग्नि तीर्थ के नाम से भी जाना जाता है। तो ये सभी फैक्ट मैं वैसे आपको बागेश्वर जनपद में पहले ही बता चुका हूँ, तो पहले का हो जाएगा डी ऑप्शन सही आंसर। क्वेश्चन नंबर टू है, सुंदर ढुंगा दर्रा किसके मध्य स्थित है? सुंदर ढुंगा दर्रा है दोस्तों चमोली और बागेश्वर के मध्य स्थित। तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, बागेश्वर और चमोली के मध्य स्थित है सुंदर ढुंगा दर्रा। एक और दर्रा है बागेश्वर में, ट्रेल पास दर्रा। ट्रेल पास, तो ट्रेल पास दर्रा है जो कि बागेश्वर और पिथौरागढ़ के मध्य स्थित है और इस ट्रेल पास दर्रे की खोज कमिश्नर ट्रेल द्वारा 1830 में की गई थी। तो ट्रेल पास दर्रा बागेश्वर पिथौरागढ़ के मध्य, जबकि जो सुंदर ढुंगा दर्रा है ये है बागेश्वर और चमोली के मध्य। क्वेश्चन नंबर थ्री है, बागेश्वर जनपद का गठन कब किया गया? बागेश्वर जनपद का गठन किया गया उन्नीस सौ सत्तानवे को। अगर डेट पूछी जाती है तो 15 सितंबर, 15 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को बागेश्वर जनपद का गठन किया गया। सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर चार है, बागेश्वर किस नदी के तट पर बसा हुआ है? तो जो बागेश्वर है वो बसा हुआ है सरयू नदी के तट पर, यानी यहाँ पे हो जाएगा ए ऑप्शन सही आंसर। बाकी यहाँ पे कोसी नदी ये भी बागेश्वर से बहती है। पिंडर नदी हो गई जिसका उद्गम पिंडर ग्ले, पिंडारी ग्लेशियर से यानी बागेश्वर से होता है और ये कर्णप्रयाग में अलकनंदा से संगम करती है। ठीक है, और काली नदी के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। तो कुल मिला के जो सरयू नदी है दोस्तों ये है बागेश्वर जो कि सरयू नदी के तट पर बसा हुआ है। ए ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कौसानी का प्राचीन नाम क्या है? तो जो कौसानी है उसका प्राचीन नाम है बलना। सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। कौसानी का प्राचीन नाम है बलना और कौशिक मुनि की तपस्थली होने के कारण इसका नाम क्या पड़ा? कौसानी पड़ा। एक और महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है कि को, जो कौसानी है वो किस पहाड़ी पर स्थित है? तो पिंगनाथ पहाड़ी पर स्थित है कौसानी। सी ऑप्शन हो जाएगा, कौसानी का प्राचीन नाम बलना है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हथछीना जलाशय किस जनपद में है? महत्वपूर्ण प्रश्न है, हथछीना जलाशय ये भी आपका हो जाएगा बागेश्वर जनपद में है हथछीना जलाशय। क्वेश्चन नंबर सात है, बागेश्वर नगर पालिका का गठन कब किया गया? तो बागेश्वर नगर पालिका का जो गठन किया गया वो किया गया था उन्नीस सौ अड़सठ में। डी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। और 1976 में बागेश्वर को एक परगना घोषित किया गया था और उसके बाद उन्नीस सौ सत्तानवे को बागेश्वर को एक अलग जिले के रूप में गठित किया गया। लेकिन नगर पालिका कब गठित किया गया बागेश्वर को? उन्नीस सौ अड़सठ में। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्न में से कौन सा दर्रा बागेश्वर और पिथौरागढ़ को जोड़ता है? तो बागेश्वर और पिथौरागढ़ के मध्य जो दर्रा है वो है ट्रेल पास दर्रा। ट्रेल पास दर्रे की खोज कुमाऊं कमिश्नर ट्रेल द्वारा की गई थी 1830 में। 1830 में इस दर्रे को कमिश्नर ट्रेल द्वारा खोजा गया था, तो इसलिए इस दर्रे का नाम क्या है? ट्रेल पास दर्रा है, कमिश्नर ट्रेल के नाम से। और ये ट्रेल पास दर्रा है बागेश्वर और पिथौरागढ़ जनपद के मध्य। क्वेश्चन नंबर नौ है, कुमाऊं का धान का कटोरा। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, कुमाऊं का धान का कटोरा किसे कहा जाता है? तो कुमाऊं का धान का कटोरा कहा जाता है कोसी नदी को। बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे सही आंसर। अगर कोसी नदी के बारे में अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं तो पूछा जा सकता है कि कोसी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो बागेश्वर के कोसानी से। और ये बागेश्वर, अल्मोड़ा, नैनीताल और उधम सिंह नगर यानी कुमाऊं के चार प्रमुख जनपदों से बहती है, तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है? कुमाऊं का धान का कटोरा भी कहा जाता है। बी ऑप्शन हो जाएगा। अब देखो कई बार क्या होता है, कई बार घाटी पूछा जाता है, घाटी, तो कौन सी घाटी कुमाऊं का धान का कटोरा कहा जा आ, कहा जाता है किस घाटी को? तो कोसी नदी घाटी को कुमाऊं का धान का कटोरा कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर दस है, दुर्गा कोट चोटी किस जनपद में है? दुर्गा कोट चोटी, तो ये जो दुर्गा कोट चोटी है ये है दोस्तों बागेश्वर जनपद में, जो बागेश्वर जनपद की सुंदर ढुंगा घाटी है। अब देखो सुंदर ढुंगा घाटी कहाँ है? तो ये आपकी बागेश्वर में है। तो बागेश्वर की जो सुंदर ढुंगा घाटी है वहाँ स्थित है दुर्गा कोट चोटी। सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, गोमती व सरयू नदी का संगम कहाँ पर होता है? तो गोमती और सरयू नदी का जो संगम होता है वो होता है बागेश्वर में। बी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। बागेश्वर में गोमती नदी जो कि बागेश्वर में सरयू नदी से मिल जाती है। सरयू नदी इसका उद्गम बागेश्वर से ही होता है, बागेश्वर के सरमूल नामक स्थान से। और जो ये सरयू नदी किसकी सहायक नदी है? ये है काली नदी की सहायक नदी। पंचेश्वर में ये काली नदी से मिल जाती है, लेकिन उससे पहले सरयू नदी में गोमती नदी संगम करती है बागेश्वर में।
क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्न में से किसे गांधी जी ने भारत का स्विट्जरलैंड कहा था? तो कौसानी को कहा था गांधी जी ने भारत का स्विट्जरलैंड। और कौसानी कहाँ है? बागेश्वर में है। 1929 में, उन्नीस सौ उनतीस में कुमाऊं यात्रा के दौरान गांधी जी ने यहाँ पर वास किया था, कौसानी का प्रवास किया था और यहीं पर इन्होंने यंग इंडिया नामक पुस्तक भी लिखी थी और इन्होंने भारत का स्विट्जरलैंड कहा था कौसानी को। सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर तेरह है, पिंडर नदी का उद्गम बागेश्वर के पिंडर ग्ले, पिंडारी ग्लेशियर से होता है, यह किसकी सहायक नदी है? तो देखो पिंडर नदी का जो उद्गम होता है वो बागेश्वर के पिंडारी ग्लेशियर से होता है। पिंडारी ग्लेशियर कहाँ है? बागेश्वर में है और यहीं से पिंडर नदी का उद्गम होता है। तो पिंडर नदी किसकी सहायक नदी है? तो पिंडर नदी है अलकनंदा की सहायक नदी और ये कर्णप्रयाग में, चमोली के कर्णप्रयाग में, बागेश्वर से होते हुए चमोली के कर्णप्रयाग में ये पिंडर नदी अलकनंदा से संगम करती है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर चौदह है, सुकुंड ताल। सुकुंड ताल किस जनपद में है? तो सुकुंड ताल है बागेश्वर में। सुकुंड ताल और एक अन्य कुंड है देवी कुंड। देवी कुंड किस जनपद में है? तो ये भी आपका बागेश्वर में हो जाएगा। और सुकुंड ताल किस जनपद में है? तो ये भी हो जाएगा बागेश्वर में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, बागेश्वर में स्थित बागनाथ मंदिर किस भगवान का मंदिर है? तो भगवान शिव को समर्पित है बागेश्वर का बागनाथ मंदिर। तो ये भगवान शिव का मंदिर है। और जो बागनाथ मंदिर है ये कौन सी नदी के तट पर बसा है? तो सरयू व गोमती, क्योंकि इसी मंदिर के निकट सरयू और गोमती नदी का संगम होता है बागेश्वर में। और ये बागनाथ मंदिर कहाँ है? बागेश्वर में है और ये भगवान शिव का मंदिर है। इसका निर्माण कत्यूरी शासकों ने कराया था। लक्ष्मी चंद जो वर्तमान मंदिर है उसका निर्माण किसने कराया था? चंद शासक लक्ष्मी चंद ने। वैसे देखो यहाँ पे दो चीजें हैं, जो बागनाथ मंदिर है उसका निर्माण शुरुआत में कत्यूरी शासकों ने कराया, लेकिन जो वर्तमान मंदिर आपको दिखता है उसका निर्माण कराया था चंद शासक लक्ष्मी चंद ने, क्योंकि ये महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्न में से बागेश्वर का एक प्रसिद्ध मेला, उत्तरायणी मेला, स्यालदे विखोती मेला, नुनाई मेला या चैती मेला। तो सबसे प्रसिद्ध मेला है बागेश्वर का उत्तरायणी मेला। उत्तरायणी मेला जो कि बागेश्वर में सरयू और गोमती नदी के तट पर हर साल मकर संक्रांति के दिन लगता है और इसका ऐतिहासिक महत्व भी है क्योंकि 14 जनवरी 1921 चौदह जनवरी 1921 को। यहाँ पर एक बहुत बड़ा सैलाब, बहुत बड़े मतलब जन सैलाब यहाँ पे उमड़ा था। क्यों उमड़ा था? क्योंकि कुली बेगार प्रथा को समाप्त करने का संकल्प यहाँ पे लिया गया था चौदह जनवरी 1921 को। तो इसलिए ऐतिहासिक महत्व भी है इस उत्तरायणी मेले का, जो कि बागेश्वर का एक प्रसिद्ध मेला है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है यहाँ पे, सुंदर ढुंगा घाटी किस जनपद में है? तो बागेश्वर में हो जाएगी सुंदर ढुंगा घाटी, और इसी सुंदर ढुंगा घाटी में है दुर्गा कोट चोटी। दुर्गा कोट चोटी कहाँ है? तो ये भी आपकी बागेश्वर में है, सुंदर ढुंगा घाटी में। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, सास बहू खेत नामक स्थल स्थित है। सास बहू खेत ये भी आपका बागेश्वर जनपद में है, सास बहू खेत नामक स्थल। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, बैजनाथ मंदिर कौन सी नदी के तट पर स्थित है? तो जो बैजनाथ मंदिर है ये स्थित है गोमती नदी के तट पर। वैसे बैजनाथ मंदिर के निकट गोमती और गरुड़ गंगा, गोमती नदी और इसकी एक सहायक नदी है गरुड़ गंगा या गरुड़ नदी, इन दोनों का संगम होता है बैजनाथ मंदिर के निकट। तो मुख्य नदी इनमें से गोमती नदी है और ऑप्शन में भी यहाँ पे गोमती है, तो इसलिए बी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। अब आपको देखना यह है कि अगर गोमती और गरुड़ कहीं पे दिया गया है तब दोनों ऑप्शन सही आंसर हो जाएंगे। ठीक है, तो बैजनाथ मंदिर कौन सी नदी के तट पर है? गोमती नदी, और साथ ही साथ गोमती नदी की जो सहायक नदी है गरुड़ गंगा, तो गरुड़ गंगा और गोमती नदी का संगम होता है बैजनाथ मंदिर के निकट। क्वेश्चन नंबर बीस है, पिनाकेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? तो पिनाकेश्वर महादेव मंदिर है कौसानी में। कौसानी में एक पहाड़ी है पिंगनाथ पहाड़ी, तो इसी पिंगनाथ पहाड़ी पर कौसानी भी स्थित है और ये पिनाकेश्वर महादेव मंदिर भी स्थित है पिंगनाथ पहाड़ी पर। डी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, अग्नि तीर्थ व सूर्य तीर्थ किस जनपद में है? अग्नि तीर्थ और सूर्य तीर्थ के मध्य बसा हुआ है बागेश्वर। तो अग्नि तीर्थ और सूर्य तीर्थ ये किस जनपद में है? तो ये हो जाएंगे बागेश्वर में। क्वेश्चन नंबर बाईस है, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, बागेश्वर नगर पालिका का गठन कब किया गया? तो उन्नीस सौ अड़सठ में बागेश्वर नगर पालिका का गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर तेईस है, बागेश्वर जनपद में निम्न में से कौन सा कुंड है? हंस कुंड, बेताल कुंड, सुकुंड या थमरी कुंड? तो एकमात्र कुंड इनमें से जो बागेश्वर में है वो है दोस्तों यहाँ पे सुकुंड। सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। और एक अन्य कुंड है बागेश्वर में देवी कुंड। तो ये दोनों कुंड आपको नोट करने हैं, सुकुंड और देवी कुंड कौन से जनपद में है? तो बागेश्वर में।
क्वेश्चन नंबर चौबीस है, बागेश्वर जनपद राज्य के कितने जनपदों से सीमा बनाता है? तो बागेश्वर जनपद राज्य के तीन जनपदों से सीमा बनाता है, पिथौरागढ़, चमोली और अल्मोड़ा। इसके पूर्व में है पूर्व और पश्चिम में पिथौरागढ़, पूर्व हो गया और साथ साथ पूर्व उत्तर में, ठीक है, पश्चिम नहीं उत्तर में, पूर्व और उत्तर में हो जाएगा पिथौरागढ़। ये मैंने पूरा मैप आपको बता रखा है। उसके बाद इसके पश्चिम में हो जाएगा चमोली और दक्षिण में हो जाएगा अल्मोड़ा। तो पिथौरागढ़, चमोली और अल्मोड़ा से ये सीमा बनाता है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, कौसानी कौन सी पहाड़ी पर बसा हुआ है? नीलेश्वर पर्वत पर, भीलेश्वर पर्वत, दनगल पर्वत या पिंगनाथ पर्वत? तो इसका डी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर, पिंगनाथ पर्वत पर स्थित है कौसानी। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, बागेश्वर जनपद को अल्मोड़ा से पृथक कर नए जनपद के रूप में गठित किया गया। तो कब गठित किया गया था बागेश्वर जनपद को? तो ये किया गया पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को। और किस जनपद से इसको अलग किया गया? अल्मोड़ा से। अल्मोड़ा से पृथक करके एक नया जनपद गठित किया गया था बागेश्वर जनपद पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निम्न में से राज्य का दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर। देखो राज्य का सबसे बड़ा ग्लेशियर है गंगोत्री ग्लेशियर जो कि उत्तरकाशी में स्थित है, जबकि राज्य का जो दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर है वो है पिंडारी ग्लेशियर जो कि बागेश्वर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, महात्मा गांधी जी ने कौसानी में यंग इंडिया नामक पुस्तक कब लिखी थी? तो देखो उन्नीस सौ उनतीस को गांधी जी कुमाऊं यात्रा पर आए थे। एक ये महत्वपूर्ण प्रश्न भी बनता है कि गांधी जी कुमाऊं यात्रा पर कब आए थे? तो उन्नीस सौ उनतीस को, और इसी समय इन्होंने कौसानी में यंग इंडिया नामक पुस्तक लिखी थी और कौसानी को इन्होंने भारत का स्विट्जरलैंड भी बताया था। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, बागनाथ मंदिर किस शैली से बना हुआ है? तो बागनाथ मंदिर की जो शैली है दोस्तों वो है नागर शैली, यानी डी ऑप्शन हो जाएगा इसका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर तीस है, कौन सा जनपद नीलेश्वर पर्वत व भीलेश्वर पर्वत के मध्य स्थित है? सी ऑप्शन हो जाएगा बागेश्वर जनपद है नीलेश्वर पर्वत और भीलेश्वर पर्वत के मध्य स्थित। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, बागेश्वर जिले का जनघनत्व कितना है? तो बागेश्वर का जनघनत्व है एक सौ सोलह, यानी ए ऑप्शन हो जाएगा इसका सही आंसर। अब यहाँ पे देखो लिंगानुपात कितना है, तो एक हज़ार नब्बे है बागेश्वर का लिंगानुपात, जबकि इसका जनघनत्व कितना है तो एक सौ सोलह।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, गांधी जी ने श्रीमद् भागवत पर अपनी प्रसिद्ध भूमिका अनासक्ति योग कहाँ लिखी थी? तो देखो बागेश्वर में कौसानी में प्रवास किया था महात्मा गांधी जी ने और यहीं पर इन्होंने अनासक्ति योग पर टीका लिखी थी। डी ऑप्शन हो जाएगा, कौसानी में लिखी थी। क्वेश्चन नंबर तैतीस, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि कौसानी में लक्ष्मी आश्रम की स्थापना कब की गई थी? तो कौसानी में देखो लक्ष्मी आश्रम स्थित है और 1941 में, यानी सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। 1941 में गांधी जी की शिष्या सरला बहन ने कौसानी में लक्ष्मी आश्रम की स्थापना की थी। कब की थी? 1941 में। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, पांडु स्थल नामक स्थल कौन से जनपद में है? तो पांडु स्थल जो कि कुमाऊं और गढ़वाल की सीमा पर स्थित एक पर्यटक स्थल माना जाता है और यहाँ पे ये पांडवों ने वास किया था ऐसा माना जाता है। तो ये कौन से जनपद में आता है? तो बागेश्वर में है, लेकिन ये बिल्कुल गढ़वाल की सीमा पर भी लगता है लगभग। तो कुल मिला के ये गढ़वाल और कुमाऊं की सीमा का एक केंद्र यहाँ पे आप कह सकते हैं पांडु स्थल, जो कि बागेश्वर जनपद में स्थित है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पैंतीस, बागेश्वर जनपद की कौन सी विधानसभा सीट अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित है? तो बागेश्वर की अगर हम विधानसभा सीटों की बात करें तो कुल विधानसभा सीटें दो हैं बागेश्वर में, बागेश्वर विधानसभा सीट और कपकोट विधानसभा सीट। तो इसमें जो ये बागेश्वर विधानसभा सीट है ये एससी हेतु आरक्षित है। उत्तराखंड में एससी हेतु आरक्षित जो कुल विधानसभा सीटें हैं वो तेरह विधानसभा सीटें एससी हेतु आरक्षित है, जबकि दो विधानसभा सीटें एसटी हेतु आरक्षित है, यानी कुल पंद्रह विधानसभा सीटें आरक्षित है सत्तर में से। तो इसमें बागेश्वर जनपद में कौन सी विधानसभा सीट अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित है? तो वो है बागेश्वर विधानसभा सीट। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, निम्न में से बागेश्वर जनपद में कौन सा एक ग्लेशियर नहीं है? तो यहाँ पे देखो कफनी भी है, मैकतोली भी है और सुखराम भी है। नामिक ग्लेशियर, नामिक ग्लेशियर कहाँ है? पिथौरागढ़ में है। नामिक ग्लेशियर बागेश्वर में नहीं है, सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर।